आज जिस पर्सनालिटी की मैं बात करूंगी ये हैं तो एक सेलिब्रिटी फैमिली से ही, लेकिन ये इस ग्लैमरस दुनिया से दूर ही रहती है। इनफैक्ट इनके बारे में या इनकी लाइफ के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, इसीलिए आज इनकी कहानी मैं आपको सुनाने जा रही हूँ। वेल, आज हम बात करेंगे saif ali khan की छोटी बहन और soha ali khan की बड़ी बहन saba Ali khan के बारे में। कब की और कैसे में मैं आपको बताऊंगी कि कब सबा को मिली सबसे बड़ी उपाधि pataudi family में, क्यों सबा इस ग्लैमर इंडस्ट्री से दूर रहती है और कैसे सबा अब तक है कंवारी। सबा का पूरा नाम है नवाबजादी सबा सुल्तान बेगम साहिबा ऑफ पटौदी। ये Mansur Ali Khan और sharmila tagore की सेकंड चाइल्ड है। सबसे पहले saif ali khan हुए और उसके बाद सबा का जन्म हुआ और सबसे छोटी है सोहा। सबा का जन्म तो मुंबई में ही हुआ, लेकिन कुछ समय बाद सबा की फैमिली दिल्ली मूव हो गई, जिसके बाद उनकी परवरिश दिल्ली में ही हुई। saba Ali khan को अपने मॉम के प्रोफेशन का इतना खास शौक नहीं था, लेकिन जिस माहौल में वो बड़ी हुई है वहां पर उन्होंने एक बहुत ही रिच कल्चर देखा है, फिर चाहे रॉयल कपड़े हो या फिर रॉयल ज्वेलरी हो। यही कारण है कि शुरुआत से ही सबा को डिजाइनिंग का बहुत शौक था। दिल्ली स्कूल ऑफ आर्ट्स से और उसके बाद वो यूएस चली गई, जहां से उन्होंने जेम्स डिजाइनिंग में डिप्लोमा किया। यूएस से आने के बाद सबा ने खुद की एक ज्वेलरी ब्रांड लॉन्च की, जिसका नाम उन्होंने सबा ही रखा। सैफ, सबा और सोहा, इन तीनों में से सबसे ज्यादा वक्त सबा ने अपनी फैमिली मेंबर्स के साथ गुजारा है, क्योंकि saif ali khan तो मुंबई आ गए थे एक्टर बनने। वहीं अगर बात करें soha ali khan की तो वो भी बाहर पढ़ने चली गई थी। ऐसे में मम्मी पापा के साथ सबसे ज्यादा टाइम सबा ने ही गुजारा है। कहा जाता है कि नवाब पटौदी की सबसे फेवरेट बेटी सबा ही थी। यही कारण है कि जब saif ali khan के पिता की डेथ हुई तो उनकी एक बहुत ही अहम पोजीशन सबा को दी गई। एक्चुअली सबा के पिता एक रॉयल ट्रस्ट के चीफ थे, जिसके अंदर सभी रॉयल प्रॉपर्टीज का ध्यान रखा जाता है, जिसका नाम था औकाफ ए शाही। जब तक सबा के पिता जिंदा थे तो वो इस ट्रस्ट के चीफ थे और अब उनकी डेथ के बाद पिता की इच्छा पर सबा को ही इसकी चीफ ट्रस्टी बनाया गया। वहीं saif ali khan को नवाब ऑफ पटौदी का टाइटल दिया गया। ये जो ट्रस्ट है इसके अंदर 1000 प्रॉपर्टीज हैं, जिसकी देखरेख सबा ही करती है। ये प्रॉपर्टीज ज्यादा करके भोपाल में है। इसके अलावा सऊदी अरब के मक्का मदीना में भी प्रॉपर्टीज हैं, जिसकी देखरेख सबा करती है। क्योंकि सबा एक ज्वेलरी डिजाइनर है, यही कारण है कि जिस वक्त saif ali khan की लाइफ में kareena kapoor आई थी, तब सैफ ने सबा को करीना के लिए एक स्पेशल नेकलेस डिजाइन करने के लिए कहा था और तभी से करीना और सबा की दोस्ती हो गई। saba Ali khan एक ज्वेलरी डिजाइनर होने के साथ साथ अपने पिता के ट्रस्ट की चीफ ट्रस्टी भी है, साथ ही वो एक स्पिरिचुअल हीलर भी है, टैरो कार्ड रीडर भी है और उन्हें फोटोग्राफी का भी बहुत शौक है।
जो कि उनके सोशल मीडिया पर देखा जा सकता है। सबा ने आज तक शादी नहीं की। वो अपनी मॉम sharmila tagore और अपने भाई बहन सैफ और सोहा से बहुत क्लोज है। इसके अलावा सबा के इंस्टाग्राम पर वो हर समय sara ali khan और इब्राहिम के पिक्चर्स भी डालती है। साथ ही तैमूर, इनाया, kunal khemu, इन सब के पिक्चर्स भी सबा के इंस्टाग्राम पर देखे जा सकते हैं। बहुत सालों पहले एक मीडिया इंटरेक्शन के दौरान सबा से पूछा गया था कि जब आप इतनी बड़ी फैमिली से बिलोंग करती है, जिस फैमिली के काफ़ी मेंबर्स फिल्म इंडस्ट्री में हैं, तो आप इस फिल्म इंडस्ट्री से दूर क्यों रहती है, आप इस ग्लैमर की दुनिया से दूर क्यों हैं? तो ऐसे में सबा का कहना है कि उन्हें ज्वेलरी डिज़ाइनिंग का बहुत शौक था और वो बहुत खुश है अपने इस काम को करके, जिसमें उनकी मेहनत के लिए उन्हें जाना जाता है। जहां saif ali khan और soha ali khan मुंबई में अपने फिल्मी करियर को लेकर बिजी हैं, वहीं सबा pataudi family की भी सारी प्रॉपर्टीज देखती हैं। 2700 करोड़ की इनकी जो प्रॉपर्टीज है उसकी देखरेख की जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ सबा पटौदी की ही है। यानी कि कह सकते हैं कि फिल्म इंडस्ट्री में रहते हुए सैफ और सोहा जितना नहीं कमाते हैं, उससे ज़्यादा की रिस्पॉन्सिबिलिटी सबा के कंधों पर है। सबा भले ही pataudi family की सबसे कम चर्चित पर्सनालिटी हो, लेकिन जिस लेवल का काम वो करती हैं वो काम उन्हें बहुत बड़ा बनाता है। तो यही है कहानी pataudi family के उस मेंबर की जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। कब क्यों और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज Bollywood Thikana, फॉलो करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.